International business में एंट्री लेने के लिए हमारे पास डिफरेंट मोड्स अवेलेबल होते हैं और ये टॉपिक पे examination में अक्सर सवाल पूछ लिया जाता है। आइए फटाफट से डिस्कस करते हैं टॉप 5 एमसीक्यूज जो कि आपके examination में इस टॉपिक से पूछे जा सकते हैं। Let's start this session. तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले ब्रीफली आपको हमारे कोर्सेज के बारे में भी बता देता हूं। तो अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं UGC NET Commerce Management की या फिर स्टेट असिस्टेंट प्रोफेसर या PGT Commerce की, तो Everstudy Classes के पास आपके लिए डिटेल्ड कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज है और प्रैक्टिस के लिए टेस्ट सीरीज और क्वेश्चन बैंक भी अवेलेबल है। डिटेल्स आप चेकआउट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट या फिर हमारी ऐप पे। तो पहला सवाल हमारे सामने आ चुका है, which particular mode a firm would adopt for entry in international business depends upon which of the following factors: subservience of the corporate objective, corporate capability, host country environment, perceived risk. तो बेसिकली पूछ रहे हैं कि एक फर्म, एक कंपनी International Business में एंट्री लेना चाहती है, वो कौन सा मोड अडॉप्ट करेगी, ये किन चीजों पे डिपेंड करेगा, इनमें से कौन सी चीजों पे डिपेंड ये करने वाला है, हमें इसका आंसर यहाँ पे बताना है। तो सवाल मैं मानता हूं आसान ही है, ज्यादा मुश्किल नहीं है। देखो जी, आपके इन सभी फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा कि आप कौन से मोड के थ्रू एंट्री लेना चाह रहे हैं International Business के अंदर। आपकी कंपनी के ऑब्जेक्टिव पे डिपेंड करेगा कि आपका मेन उद्देश्य क्या है। तो जो आपका कंपनी का मेन उद्देश्य है आपको उसे फुलफिल करना है, आपका प्रॉफिट्स कमाना उद्देश्य है, आपका कंट्रोल बनाना उद्देश्य है, उसके अकॉर्डिंग आप अपना मोड चूज करेंगे। और साथ ही साथ आपकी कैपेबिलिटी को भी आपको ध्यान में रखना है। आप अपना कंट्रोल बनाना चाहते हैं, अपनी सब्सिडरीज बनाना चाहते हैं, बट जेब में पैसे नहीं है, फाइनेंशियल कैपेबिलिटी नहीं है, तो फिर ऐसा नहीं कर पाएंगे। तो आपको अपनी पॉकेट देखनी है, आपको अपनी कैपेबिलिटी भी देखनी है। फिर आता है जी होस्ट कंट्री एनवायरनमेंट। जिस कंट्री में आप जाना चाहते हैं वहां का एनवायरनमेंट आपको कैसा लग रहा है। आपको लगता है भाई वहां का एनवायरनमेंट ऐसा है कि वहां जाकर काम करो तभी फायदा, यहां से वहां पे सामान बेचेंगे उसमें कोई फायदा नहीं है, बहुत, बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस हैं, बहुत हाई टैरिफ्स लग जाते हैं। तो वहां का कैसा एनवायरनमेंट है इस पे भी डिपेंड करेगा। परसीव्ड रिस्क पे भी डिपेंड करेगा। अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते तो सिंपली यहीं बैठकर वहां पे एक्सपोर्ट करते रहो, बट अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो वहां जाकर अपनी यूनिट खोल सकते हो। तो इन सारी चीजों पे डिपेंड करेगा भाई कौन सा मोड ऑफ एंट्री आप फॉलो करेंगे। तो आंसर होगा option D, all are true. चलिए अगला सवाल है असर्शन रीजनिंग का। असर्शन दी है contractual entry modes are found in case of intangible products such as technology, patents and so on. Reason दिया, when a company develops a particular technology through its own research and development program, it likes to recover the cost of research and development. तो आपको बताना है कि क्या यहाँ पे सही है दोनों स्टेटमेंट्स या फिर नहीं है।
देखो जी, यहाँ पे आपकी दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। अगर कंपनी कुछ अपने एंड पे डेवलप कर रही है, जैसे कंपनी ने क्या किया, कोरोना वायरस की वैक्सीन डेवलप करी या कोई नई टेक्नोलॉजी डेवलप करी, अब उस पर उसने खर्चा बहुत किया है, अब उसने खर्चा बहुत किया उस टेक्नोलॉजी के ऊपर, उस फॉर्मूला के ऊपर बहुत सारा खर्चा उसने कर डाला। अब उस खर्चे को अगर उसे किसी और के साथ शेयर करना है तो वो उसका क्या दे सकती है, दूसरी फर्म के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है, लाइसेंस वगैरह दे सकती है उसे। तो यहाँ पे कॉन्ट्रेक्चुअल एंट्री मोड आप देखेंगे कि इनटेंजिबल प्रोडक्ट्स जैसे टेक्नोलॉजी है आपकी, फार्मूला है आपका, पेटेंट्स हैं आपके, कोई इन्वेंशन से जुड़ी चीज है, वहाँ पे आप फॉलो करेंगे, आप लाइसेंस देंगे इन सभी चीजों का। क्यों आप लाइसेंस देंगे? क्योंकि आपने जो खर्चा किया इतना सारा, आपको उसे रिकवर करना है और आप उसे लाइसेंस फी के थ्रू यहाँ पे रिकवर कर सकते हैं। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट तरीका है आपके सोर्स ऑफ रेवेन्यू का कि आप लाइसेंस दें, उसके बदले फीस ले लें, जिससे आपका खर्चा यहाँ पे रिकवर हो सकता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट का। तो यहाँ पे आपकी असर्शन और रीजनिंग दोनों सही हैं और आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए जी, तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है consider the following statements and identify the correct code. Statement 1 है agreements for turnkey projects normally take place where the operational part of the plant is more complex than the initial construction part. Statement 2 है turnkey projects are advantageous in cases where the host government restrict the inflow of the capital. तो आपको बताना है कि ये दोनों स्टेटमेंट सही है या फिर इनमें कोई गलती है। तो my dear friends, यहाँ पे आपकी दूसरी स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है, बट पहली स्टेटमेंट पे यहाँ पे गलती है। एग्रीमेंट ऑफ टर्नकी प्रोजेक्ट आपको नॉर्मली तब देखने को मिलेंगे जब इनिशियल कंस्ट्रक्शन बहुत मुश्किल है। तो आप क्या करेंगे, आप किसी पार्टनर से टाई अप करेंगे, आप उसे कहेंगे भाई हमारी सारी इनिशियल कंस्ट्रक्शन करके दे दो, हमें हॉस्पिटल बनाना है, बहुत कॉम्प्लेक्स है हॉस्पिटल बनाना, बहुत सी मशीन्स उसके अंदर लगनी होनी है, बहुत सारी फिटिंग्स उसके अंदर करनी है हमें, तो बहुत मुश्किल हमें लग रहा है ये सारा काम करना, तो इनिशियल कंस्ट्रक्शन पार्ट आप कंप्लीट करके दो, ऑपरेशनल पार्ट हम यहाँ पे संभाल लेंगे। तो आपका इनिशियल कंस्ट्रक्शन पार्ट यहाँ पे ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, ना कि ऑपरेशनल पार्ट। तो स्टेटमेंट 1 आपकी गलत हो जाती है। देखो टर्न की प्रोजेक्ट्स जो हैं वो आपके एडवांटेजेस होते हैं, एडवांटेजेस होते हैं ऐसे केसेस में जहाँ पे आपकी जो होस्ट गवर्नमेंट है वो रिस्ट्रिक्शन लगा देती है इनफ्लो ऑफ दी कैपिटल पे। तो आप जो है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट वगैरह डायरेक्टली नहीं कर सकते, आपकी रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पे लगा दी हैं होस्ट गवर्नमेंट ने, तो वहाँ पे आप एंट्री लेना चाह रहे हैं तो वहाँ पे या तो आप कोई टर्न की प्रोजेक्ट जो है वो कर सकते हैं, या फिर वहाँ पे आप बिजनेस करना चाह रहे हैं तो आप किसी और पार्टनर को बुलाइए इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने के लिए, कंस्ट्रक्शन वगैरह करने के लिए, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करने पे यहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी यहाँ पे बिल्कुल सही है और इसीलिए आंसर यहाँ पे बनेगा statement 2 only is true.
चलिए जी, तो अगला सवाल हमारे पास है मैच द फॉलोइंग का। दो लिस्ट हमें यहाँ पे दे रखी है और हमें करनी है जी उनकी मैचिंग। लिस्ट वन में हम देख रहे हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ एफडीआई। यहाँ पे हम देख रहे हैं market seeking FDI, resource seeking FDI, efficiency seeking FDI और स्ट्रेटेजिक एसेट सीकिंग एफडीआई, और हमें मैच करना है लिस्ट टू से। तो वीडियो को पॉज कीजिए, सोचिए कैसे मैचिंग होनी चाहिए और फिर हमारे साथ दोबारा से जुड़ जाइए। तो माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम मैचिंग करने चले तो सबसे पहले मार्केट सीकिंग एफडीआई। आप एफडीआई क्यों कर रहे हो? क्योंकि आप नई मार्केट्स में एंटर करना चाहते हो, आप अपनी मार्केट्स को बढ़ाना चाहते हो। तो this is going to match with large markets. Resource seeking FDI, FDI क्यों कर रहे हो? क्योंकि आपको और रिसोर्सेज चाहिए, आपको रॉ मटेरियल चाहिए, आपको मैन पावर चाहिए। एफिशिएंसी सीकिंग एफडीआई, आप अपने आप को और ज्यादा एफिशिएंट बनाना चाहते हो, आप बड़े स्केल पे काम करोगे और ज्यादा एफिशिएंसी से काम करोगे, इकोनॉमीज ऑफ स्केल को आप अचीव कर पाओगे और आप कम दाम पे सामान बना सकोगे। स्ट्रेटेजिक एसेट सीकिंग एफडीआई, आप एफडीआई क्यों कर रहे हो? क्योंकि आपको नई टेक्नोलॉजी चाहिए। आप एफडीआई करोगे तो वहां से आपको कुछ नई टेक्नोलॉजी मिल सकती है। तो this is, uh, this is the strategic asset seeking FDI, और इसीलिए हमारी यहाँ पे ये मैचिंग होगी ऑप्शन नंबर ए के अंदर आपकी करेक्ट मैचिंग होगी और इसीलिए आपका ये आंसर यहाँ पे बन जाएगा। चलिए अगला सवाल बहुत ही आसान सवाल है। If an oil exploration firm and a refinery unit merge, it will be called. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक ऑयल एक्सप्लोर करने वाली फर्म है, तो एक फर्म ऑयल एक्सप्लोर करती है और फिर हमारी क्या होती है, ऑयल को एक्सप्लोर करके ऑयल को निकालते हैं, फिर बाद में रिफाइनिंग उसकी होने वाली है। तो ऐसी दो यूनिट हमारी मर्ज कर गई, तो ये कैसा मर्जर है? हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, कॉन्ग्लोमरेट या फिर क्रॉस बॉर्डर मर्जर। तो ये भी आपको सवाल आसान ही लगा होगा जी। तो यहाँ पे अलग-अलग लेवल्स पे हमारी दो कंपनीज काम कर रही हैं, उनके बीच में मर्जर हुआ है, तो इस मर्जर को वर्टिकल मर्जर बोला जाएगा। एक्सप्लोरेशन वाली है और रिफाइनरी वाली है, दोनों अलग-अलग लेवल्स पे हैं, इनका मर्ज होना इज वर्टिकल मर्जर। अगर सेम लेवल पे मर्जर हो इट इज हॉरिजॉन्टल मर्जर। अगर मर्जर ऐसा हो जिसमें दो कंपनीज बिल्कुल अलग-अलग काम कर रही हैं, इट इज कॉन्ग्लोमरेट मर्जर। तो यहाँ पे आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर बी का। तो प्यारे दोस्तों आज के लिए इतना ही। Do like, share and subscribe. Bye, take care, all the best. तो प्यारे दोस्तों आज के लिए इतना ही। Do like, share and subscribe. Bye, take care, all the best.